हेलो स्टूडेंट्स, हम लोग CLASS IX MATHEMATICS का सेकेंड चैप्टर कर रहे हैं, POLYNOMIALS। आज हम लोग करेंगे ALGEBRAIC IDENTITIES, right? ALGEBRAIC IDENTITIES आप जूनियर क्लास से ही पढ़ते हुए आ रहे हो, पर मैं एक बार और आपको बताता हूँ because 9th में भी इसका थोड़ा सा एक रिवीजन दे रखा है, ठीक है, राइट? चलिए, ALGEBRAIC IDENTITIES मतलब फॉर्मुलेज, ओके? जैसे एक फॉर्मूला लिख रहा हूँ यहाँ पर, a plus b whole square, इसको हम क्या लिख सकते हैं? A square plus b square plus two a b, ठीक है, आपको पता है फॉर्मूला, ठीक है, राइट? अगर a plus b whole square हो रहा हो तो हम ऐसा लिख सकते हैं, फर्स्ट का स्क्वायर सेकंड का square plus two into first and second, okay. फिर है a minus b whole square, a square plus b square minus two a b, right. फिर आपने एक फॉर्मूला ये भी पढ़ा, a plus b into a minus b equals to a square minus b square, ठीक है, फाइन। फिर एक ये फॉर्मूला भी है, राइट? तो क्या आ जाएगा, x square a plus b x plus a b. समझ गए? आइडेंटिटीज मतलब क्या हो गया, फॉर्मुलेज पढ़ने हैं हमें थोड़े से, ठीक है। तो ये आपको फॉर्मूला पता है, दो सेम नंबर, ये तो पता है, मैंने बता दिया, ये भी हो गया। इस पे आते हैं, दो सेम नंबर प्लस हो रहे हैं, वही दो सेम नंबर माइनस हो रहे हैं और बीच में मल्टीप्लाई का साइन है, तो हम क्या लिखेंगे, फर्स्ट वाले का स्क्वायर माइनस सेकंड वाले का स्क्वायर। यहां पर क्या है, इनकी फर्स्ट टर्म सेम है पर दोनों की सेकंड टर्म क्या है, डिफरेंट है। तो क्या होगा, फर्स्ट टर्म तो सेम है, सेकंड टर्म डिफरेंट है, राइट? और मल्टीप्लाई हो रहे हैं तो क्या होगा, जो सेम वाला है उसका स्क्वायर, डिफरेंट वालों का sum into same into same plus different वालों का प्रोडक्ट। ऐसा आप इसको याद रखेंगे, ठीक है, राइट, फाइन। अब हम लोग एक एक फॉर्मूले को थोड़ा थोड़ा डिस्कस करेंगे और आगे बढ़ेंगे, ओके फाइन। चलिए मैं इसको रब करता हूं, आप पॉज करके लिख लें, मेरे साथ साथ लिखते जाइएगा, ओके।
चलिए भाई, यहां पर आपको दे रखा है three x plus four y whole square, आपको ऐसा दे दिया और आपको बोला गया एक्सपैंड। यहां पर लिखा मैंने एक्सपैंड, राइट। एक्सपैंड करना है आपको, ओपन करना है, इसको सॉल्व करना है, ठीक है, राइट। अब इसका एक, अ, एक्सपैंड करने का एक तरीका है एक्चुअल मल्टीप्लीकेशन। एक्चुअल मल्टीप्लीकेशन करें, जैसे आप देखो कैसे, three x plus four y into three x plus four y, समझ गए ना। स्क्वायर है तो मतलब हम इसको क्या कर सकते हैं, दो बार, जैसे लिखा रहता है ना टू का स्क्वायर, दैट मीन्स क्या होता है टू इंटू टू, दो बार लिखना है। तो उसी तरह से यहाँ पे स्क्वायर है तो हमने इसको दो बार लिख दिया। अब एक्सपैंड करना मतलब मल्टीप्लाई करते हैं। अब बाइनोमियल टू बाइनोमियल मल्टीप्लीकेशन कैसे, सबसे पहले लिया ये वाला थ्री एक्स, ये इस पूरे से मल्टीप्लाई होगा three x plus four y, फिर लिया प्लस फोर वाई, राइट, ये इस पूरे से मल्टीप्लाई होगा, ठीक है, राइट। थ्री एक्स लिया, ये इस पूरे से मल्टीप्लाई होगा, फिर प्लस फोर वाई लिया, ये इस पूरे से मल्टीप्लाई होगा, फिर ये इससे मल्टीप्लाई होगा, कितना हो जाएगा नाइन एक्स स्क्वायर प्लस ये इससे मल्टीप्लाई होगा twelve, three into four twelve, x into y x y, फिर ये इससे मल्टीप्लाई होगा ट्वेल्व एक्स वाई प्लस ये इससे मल्टीप्लाई होगा सिक्सटीन वाई स्क्वायर, ठीक है, बस में आ रही है। अब आप देखो इन दोनों के पास सेम वेरिएबल और सेम पावर है, समझ गए आप, मतलब वेरिएबल के ऊपर भी सेम पावर है तो प्लस और माइनस हो सकता है, ये दोनों हो सकते हैं। ओके, तो कर देते हैं, तो क्या हो जाएगा nine x square twelve plus twelve twenty four x y plus sixteen y square. तो ये आपका क्या आ गया आंसर, ठीक है। ऐसा हमने मल्टीप्लाई करके निकाला, इसके ऊपर स्क्वायर था, हमसे बोला गया एक्सपैंड, तो हमने इस तरीके से कर दिया, ठीक है, मल्टीप्लाई करके एक्चुअल मल्टीप्लीकेशन से किया। अब आप देखो, मैं बस इतना सा बताना चाह रहा हूं कि जो आइडेंटिटीज मैंने बोर्ड पे लिखी उसकी इंपॉर्टेंस क्या है, जो फॉर्मूला लिखा उसकी इंपॉर्टेंस क्या है। जैसे जो अभी आपके सामने लिखा हुआ एक्सपैंड, इसी को दोबारा लिख रहा हूं यहां पर, क्वेश्चन में लिखा हुआ है expand three x plus four y whole square. अब इसको एक्सपैंड करने के लिए इस बार हम क्या करेंगे, एक्चुअल मल्टीप्लिकेशन नहीं करेंगे, हम फॉर्मूला यूज करेंगे। फॉर्मूला कौन सा यूज करेंगे? मैंने चार फॉर्मूले अभी बोर्ड पे लिखे थे जो आपने कॉपी में लिख लिए होंगे, उसमें से मैं ये वाला फॉर्मूला यूज कर रहा हूं, ठीक है, राइट। मैंने यहां पर लिखा, ये छोटा लिखा हुआ है, we know that, we know that A plus B whole square, A plus B whole square equals to A square plus B square plus two A B. मैं इस फॉर्मूले को यूज करूंगा। कैसे और क्यों, क्यों करूंगा? क्योंकि यहां पर भी देखो दो टर्म है, एक दो, फर्स्ट टर्म सेकंड टर्म और उसका होल स्क्वायर। तो उधर भी देखो फर्स्ट टर्म सेकंड टर्म और उसका होल स्क्वायर। तो अगर इस फॉर्मूले के अकॉर्डिंग देखें तो क्या है, फर्स्ट वाले का स्क्वायर प्लस सेकंड वाले का स्क्वायर फिर plus two into first and second. तो वही करते हैं इधर भी, ठीक है। Three x plus four y का होल स्क्वायर इक्वल्स टू, ठीक है, इधर नीचे लिख रहा हूं, क्या होगा इस फॉर्मूले के अकॉर्डिंग, फर्स्ट वाले का स्क्वायर प्लस सेकंड वाले का square plus two into first into second, ठीक है। फर्स्ट वाले का स्क्वायर सेकंड वाले का square plus two into first and second. तो वही यहां पर फर्स्ट वाले का स्क्वायर सेकंड वाले का square plus two into first and second. तो आप देखें क्या आ जाएगा यहां पर, nine x square plus sixteen y square, two into three six, six into four twenty four, twenty four x y, right. क्या दोनों से आंसर सेम आया? एक आंसर तो इधर आ रहा है और ये एक आंसर आ रहा है। क्या ये दोनों आंसर सेम है? यस सेम है। देखो nine x square sixteen x square plus twenty four x y, nine x square sixteen y square plus twenty four x y. तो कहने का मतलब फॉर्मूले ने हमारा काम क्या कर दिया, सिंपल कर दिया। मतलब यहां पर मल्टीप्लाई करने के लिए हमें राइट चार स्टेप में आंसर आया, इधर आपका दो स्टेप में ही आंसर आ गया। तो फॉर्मूला यही करता है और सिंपल तरीके से भी हो गया। यहां पर आपको इतना मल्टीप्लाई करना पड़ा, यहां पे तो आप वर्बली बता सकते हो। मैंने तो फिर भी दो लाइन में किया, आप चाहे तो एक लाइन में भी कर सकते हो इसको।
बात में आ गई? तो फॉर्मूला क्या करता है, हमारी कैलकुलेशंस को सिंपल कर देता है, राइट। इसलिए हम क्या करेंगे, राइट, एक्चुअल मल्टीप्लिकेशन नहीं करेंगे यहाँ पर CLASS IX में, हम इन फॉर्मूलों को यूज करेंगे मल्टीप्लाई करने के लिए। हो तो मल्टीप्लाई तो रहा है, देखो आप मल्टीप्लाई तो किया, स्क्वायर मतलब दो सेम जो एक्सप्रेशन है उसको मल्टीप्लाई करना है, पर मल्टीप्लाई करने के लिए हम एक्चुअल मल्टीप्लिकेशन नहीं करेंगे, हम फॉर्मूला यूज करेंगे। समझ में आ गई ना बात? तो अगर मैं अब आपको देता हूं मल्टीप्लाई करने के लिए तो आप फॉर्मूले यूज करेंगे और फॉर्मूला यूज करके मल्टीप्लाई करेंगे। समझ पा रहे हैं क्या मेरी बात? चलिए ओके, आ, आप इसको पॉज करके लिख लें, मैं रब कर रहा हूं। तो अब हमें फॉर्मूला यूज करना है, एक्चुअल मल्टीप्लिकेशन नहीं करना है, राइट। दोनों से हमारे आंसर सेम आएगा। फॉर्मूला हमारे काम को सिंप्लीफाई कर देता है, ठीक है। इतनी बात में आ रही है? ओके, इसको भी रब कर देता हूं मैं, फिर हम लोग आगे बढ़ेंगे। ओके, अब आप देखो, हमसे बोला गया find the product of x plus five into x minus five. हमसे बोला गया इसको मल्टीप्लाई करो, राइट, पर हम एक्चुअल मल्टीप्लिकेशन नहीं करेंगे। हम क्या करेंगे, हम फॉर्मूला यूज करेंगे, राइट। तो मैंने आपको चार फॉर्मूले बताए, है ना, अभी चार बताए, ठीक है, राइट। तो देखें उसमें से कौन सा होगा। मैंने एक फॉर्मूला तो ये बताया, a plus b whole square equals to a square plus b square plus two a b. एक फॉर्मूला मैंने ये बताया, a minus b whole square equals to a square plus b square minus two a b. एक फॉर्मूला मैंने ये बताया, a plus b a minus b equals to a square minus b square. एक फॉर्मूला ये वाला बताया, x plus a into x plus b equals to x square plus a plus b x plus a b, ये ए बी लिखा हुआ है, राइट। अब जल्दी से सोचो इन चारों में से हम कौन सा फॉर्मूला यूज करेंगे। सोचा? टाइम और चाहिए तो पॉज करके सोच लेना, ठीक है। चलो हम शुरू करते हैं। क्या ये फॉर्मूला यूज हो पाएगा क्या? आंसर इज नो। ये तो क्या है, a plus b whole square है, right. A plus b whole square मतलब ऐसा होना चाहिए, a plus b into a minus a plus b. दो सेम नंबर मल्टीप्लाई हो रहे होंगे तो हम क्या लिख देंगे, ए प्लस बी का होल स्क्वायर। ये क्या है, A minus B into A minus B. तो क्या यहाँ पर दोनों सेम है क्या? X plus five x plus five नहीं है, ठीक है, दोनों सेम होने चाहिए, तो ये फॉर्मूला अप्लाई नहीं होगा। इधर आते हैं, क्या दोनों माइनस के हैं क्या? X minus five x minus five, right, नहीं है तो ये फॉर्मूला भी यूज नहीं होगा। अब इधर आते हैं, क्या इस तरह से है क्या? दो सेम नंबर प्लस हो रहे हैं, वही दो सेम नंबर माइनस हो रहे हैं, x plus five x minus five, correct. तो हम कौन सा फॉर्मूला अप्लाई करेंगे? ये वाला। समझ में आ गई बात? ठीक है, राइट। तो ऐसे आपको जज करना है, हर बार फॉर्मूला लिख के नहीं बताऊँगा, धीरे धीरे हम लोग डायरेक्ट करना शुरू करेंगे। हालाँकि ये सब आपने पढ़ा हुआ है जूनियर क्लास में, पर एक बार बताना मेरी ड्यूटी है ताकि किसी को नहीं पता हो तो पता लग जाए। चलिए, हमसे बोला गया फाइंड द प्रोडक्ट आंसर, ठीक है, हमें इसका मल्टीप्लिकेशन निकालना है, तो हम लिख देंगे यहाँ पर we use formula a plus b into a minus b equals to a square minus b square, ठीक है। चलिए इस फॉर्मूले को यूज करेंगे, तो क्या लिखा हुआ है? X plus five into x minus five, हमसे बोला गया इसको मल्टीप्लाई करना है, ओके। तो फॉर्मूला यूज करते हैं, तो देखो क्या हो रहा है, दो सेम नंबर प्लस हो रहे हैं, वही दो सेम नंबर माइनस हो रहे हैं, तो क्या कर लेंगे इसमें, आगे वाले का स्क्वायर माइनस पीछे वाले का स्क्वायर, यही किया है देखो फॉर्मूले में भी, ओके। तो इस हिसाब से हम देखते हैं तो क्या आ जाएगा, एक्स स्क्वायर माइनस फाइव का स्क्वायर क्या हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव, यही हमारा क्या रिक्वायर्ड आंसर है। समझ में आ गई बात, ठीक है। और अगर हम इसको एक्चुअल मल्टीप्लाई करने जाते तो अभी हमारे चार स्टेप लग जाते, ठीक है, वो हमारा एक स्टेप में ही हो गया। बात समझ में आ गई सबको, ओके। तो इस तरह से हम फॉर्मूलों को यूज करेंगे, क्लियर है। चलिए चलिए अभी हम लोग सिंपल क्वेश्चन कर रहे हैं, फिर अच्छे क्वेश्चन भी करेंगे, ओके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लिखते हैं यहाँ पर, जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है x plus five into x plus three, राइट। अब चार फॉर्मूलेज हैं, राइट। तो मुझे इसमें से लग रहा है शायद हम ये वाला फॉर्मूला यूज करें, x plus a into x plus b equals to, क्या बताया था कि दोनों का फर्स्ट टर्म तो सेम है पर सेकंड टर्म यहां पर क्या है, डिफरेंट है। तो क्या करेंगे, जो सेम है सेम वाले का स्क्वायर प्लस जो डिफरेंट वाले हैं उनका सम इनटू सेम वाला नंबर प्लस डिफरेंट वालों का प्रोडक्ट, ठीक है, राइट। तो ये फॉर्मूला हम यहां पर अप्लाई करेंगे। ओके फाइन, करें। ओके करते हैं। देखो, we use formula x plus a into x plus b equals to x square a plus b x plus a b, ठीक है। चलिए करते हैं। तो यहां पर क्या है, हमें दे रखा है x plus five into x plus three, तो सेम वाले का स्क्वायर, राइट, फिर डिफरेंट वालों का सम, ये डिफरेंट ये रहा फाइव प्लस थ्री और इनटू सेम, जो दोनों में सेम है वो लिख देंगे यहां पर, फिर डिफरेंट वालों का प्रोडक्ट, तो क्या हो जाएगा x square five plus three eight x plus fifteen, बस में आ गई। ऐसे हम करेंगे, ठीक है, कुछ नया नहीं कर रहे हैं, ये सब आपको जूनियर क्लास में सिखा दिया जाता है, मैं बस रिवाइज करवा रहा हूँ। ओके चलिए थोड़ा सा और चेंज करते हैं हम। जैसे सपोज यहां पर लिखा हुआ है x माइनस थ्री, राइट, मतलब दोनों का फर्स्ट टर्म तो सेम है, राइट, और सेकंड टर्म डिफरेंट है। पर अगर आप इस फॉर्मूले को देखो अप्लाई करना चाहोगे तो इधर तो दोनों में प्लस आ रहा है, जबकि इधर एक प्लस है और इधर एक माइनस है। अब क्या करें, तो भी हो जाएगा और यही फॉर्मूला यूज हो जाएगा। कैसे, मैं इसको इसके अकॉर्डिंग कन्वर्ट कर दूंगा। कैसे कन्वर्ट करेंगे देखिएगा। जैसे इधर लिखता हूं मैं x plus five into x minus three, ये तो आपको क्वेश्चन में दे रखा है, इसका प्रोडक्ट निकालो। इसको हम ऐसा लिख लें क्या, थोड़ा बिग ब्रैकेट यूज कर रहा हूं, x plus five ये लिखा, और इसको हमने लिखा इस तरीके से, x प्लस माइनस थ्री। लिख सकते हैं क्या? ध्यान से देखो, क्या हम इसको ऐसा लिख सकते हैं क्या? लिख सकते हैं। क्यों? क्योंकि ब्रैकेट खोलोगे तो यही आ जाएगा। अब आप देखो, ऐसा करने की वजह से, ठीक है, पहली बात तो क्लियर हुई ना, लिख सकते हैं ऐसा, प्लस इंटू माइनस माइनस। अब ऐसा क्यों लिखा? क्योंकि वो देखो इस तरह से हो जाएगा। क्या इस फॉर्मूले के अकॉर्डिंग है? यस, राइट। दोनों का फर्स्ट पार्ट सेम है? यस, फर्स्ट पार्ट सेम है। फिर दोनों में प्लस का साइन है? यस। क्या सेकंड पार्ट डिफरेंट है? यस। ओके, कर देते हैं अब इसको, देखो, राइट, फॉर्मूला लगा लेते हैं। फॉर्मूले के अकॉर्डिंग फर्स्ट वाले का स्क्वायर प्लस डिफरेंट वालों का सम, जो डिफरेंट वाले हैं उनको प्लस कर दिया, इधर फाइव है, फिर प्लस माइनस थ्री, फिर इंटू सेम वाला नंबर जो सेम है, फिर डिफरेंट वालों का प्रोडक्ट, ठीक है, राइट। इधर लिख दूं, इधर लिख देता हूं, ठीक है, राइट। चलो इसको सॉल्व करते हैं। तो क्या हो जाएगा, x square five plus minus three, तो क्या हो जाएगा, फाइव माइनस थ्री हो जाएगा, फाइव माइनस थ्री, ठीक है, और five into minus three minus fifteen, ठीक है, प्लस और माइनस माइनस हो जाएगा। तो दैट मीन्स हमारे पास क्या आंसर आएगा, x square plus two x minus fifty. समझ में आ गया? तो मतलब हम फॉर्मूले को यूज करने के लिए है, ठीक है, राइट, कई बार हमें क्या करना पड़ेगा, जो हमें दे रखा है उसको मॉडिफाई करना पड़ेगा थोड़ा सा, ताकि हम फॉर्मूला यूज कर सकें। क्या ये बात क्लियर हो गई ना? तो और बाकी सब तो सेम था, देखो बस हमने क्या किया, इधर माइनस था जबकि हमें दोनों जगह प्लस चाहिए था फॉर्मूला यूज करने के लिए, तो हमने उसको ऐसे लिख दिया, ठीक है। अब पॉज करके लिखिए, फिर आगे चलते हैं। ओके, चलिए भाई, अब एक और क्वेश्चन करते हैं हम लोग। ये क्वेश्चन भी शीट का है। क्वेश्चन में लिखा हुआ है यहाँ पर x minus one upon x, x plus one upon x, X square plus one upon x square, x raise to the power four plus one upon x raise to the power four, right, fine. आपसे बोला गया मल्टीप्लाई करो इसको। अब आप देखो अगर फॉर्मूला यूज नहीं करोगे और एक्चुअल मल्टीप्लीकेशन करोगे तो दो पेज भर जाएँगे आपके अभी, ठीक है, राइट। करते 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 हर प्रॉपर स्टेप को करते करते बस में आ गई। तो हम लोग सीधा क्या यूज करें यहाँ पर, फॉर्मूला। ओके, चलिए मैं सीधा लिखता हूँ यहाँ पर। इन दोनों को मल्टीप्लाई किया सबसे पहले मैंने, इन दोनों को मल्टीप्लाई करने पे आएगा answer x square minus one upon x square, right. ये फिर एज इट इज लिख दिया, ये एज इट इज लिख दिया, ठीक है। ये तो एज इट इज आ गया, देखो ये एज इट इज आ गया। इन दोनों को मल्टीप्लाई करके ये लिख दिया। आया समझ में? क्या फॉर्मूला यूज किया हमने, ये वाला a plus b into a minus b equals to a square minus b square. मतलब दो सेम नंबर प्लस हो रहे हो, वही दो सेम नंबर माइनस हो रहे हो, तो फर्स्ट वाले का स्क्वायर माइनस सेकंड वाले का स्क्वायर। आप देखो दो सेम नंबर प्लस हो रहे हैं, वही दो सेम नंबर माइनस हो रहे हैं, मल्टीप्लाई हो रहे हैं दोनों, तो फर्स्ट वाले का square minus one upon x, second वाले का स्क्वायर, वन का स्क्वायर वन, एक्स स्क्वायर, ठीक है। चलिए अब देखो मल्टीप्लाई करते हैं एक्चुअल तो बहुत बड़ा हो जाता। ओके ओके, अब देखिएगा नेक्स्ट स्टेप थोड़ा छोटा लिखूँगा। इन दोनों को मल्टीप्लाई करते हैं, क्या आ जाएगा answer, x raise to the power four minus one upon x raise to the power four. इन दोनों को मल्टीप्लाई किया तो ये आया और ये एज इट इज आ गया, राइट। देखो इन दोनों को मल्टीप्लाई किया तो ये आया, कैसे आया ध्यान से देखो, वही फॉर्मूला सेम, दो सेम नंबर प्लस हो रहे हैं, x square plus one upon x square, ये यही दो सेम नंबर देखो माइनस हो रहे हैं, सेम है दोनों का, फर्स्ट भी सेम है सेकंड भी सेम है, तो प्लस हो रहे हैं और इधर माइनस हो रहे हैं, तो क्या हो जाएगा, फर्स्ट वाले का स्क्वायर, राइट, फर्स्ट वाले का स्क्वायर माइनस सेकंड वाले का स्क्वायर, ये तो करना है अपने को, फर्स्ट वाले का स्क्वायर माइनस सेकंड वाले का स्क्वायर, तो आप देखो, एक पावर अंदर, एक पावर बाहर तो मल्टीप्लाई हो जाएगी। तो टू इंटू टू फोर इधर भी वही, वन का स्क्वायर एक्स स्क्वायर का स्क्वायर ठीक है, दोनों का स्क्वायर हो जाएगा। ओके तो क्या आ जाएगा? X raise to the power four minus one का स्क्वायर वन, एक पावर अंदर, एक पावर बाहर, मल्टीप्लाई हो जाएगा तो x raise to the power four. ये आ गया ना देखो। ठीक है तो वही फॉर्मूला यूज किया। कौन सा formula? A plus B into A minus B. Formula नहीं लिख रहा हूं, दो बार पहले लिख चुका हूं यहां पर। ओके, समझ में आ गई बात? ओके, चलिए अब फाइनली इन दोनों को मल्टीप्लाई करना है। ओके, तो क्या आ जाएगा answer? X raise to the power eight minus one upon x raise to the power eight, इन दोनों को मल्टीप्लाई करने में। कैसे? आप देखो फिर वही हो रहा है। ओके, क्या हो रहा है यहां पर? वही formula, a plus B into A minus B equals to क्या होता है? A square minus B square. ठीक है, तो इधर भी क्या हो रहा है देखो, x four minus one upon x four into x four plus one upon x four. दो सेम नंबर प्लस हो रहे हैं, वही दो सेम नंबर माइनस हो रहे हैं, तो क्या हो जाएगा? फर्स्ट वाले का स्क्वायर माइनस सेकंड वाले का स्क्वायर। ठीक है, फर्स्ट वाले का स्क्वायर माइनस सेकंड वाले का स्क्वायर, एक पावर अंदर एक पावर बाहर, तो मल्टीप्लाई फोर इंटू टू एट। इधर भी एक पावर अंदर एक पावर बाहर, वन का स्क्वायर तो वन ही आएगा, तो इधर भी क्या आ जाएगा? X raise to the power eight. तो देखो वही लिखा है, इन दोनों को मल्टीप्लाई करने पे ये आ गया। ओके, बात समझ में आ रही है? फाइन। तो देखो फॉर्मूले का मतलब समझ में आ गया होगा आपको अब, ठीक है, राइट, कि फॉर्मूले से हम लोग, ठीक है, अपने स्टेप्स कम कर सकते हैं और क्वेश्चन को इजी बना सकते हैं। वरना आप देखो इसको अगर आप मल्टीप्लाई करते, इसको इससे करते, फिर इसको इससे करते, फिर इसको इससे करते, तो आपको टाइम लगता, और ये हमारा काम जल्दी से हो गया। मैंने तो चार स्टेप में करा, अब आपको करने का तरीका पता लग गया, आप चाहे तो दो स्टेप में निकाल लो आंसर। ठीक है, बात में आ रही है सबको? ठीक है, तो फॉर्मूले से हमारे क्वेश्चंस क्या हो जाते हैं? सिंपल हो जाते हैं। ओके, तो नेक्स्ट क्लास में भी हम लोग फॉर्मूले के ऊपर ही डिस्कशन करेंगे। ठीक है, राइट। आज की क्लास यहीं पे ख़त्म करते हैं। इसके साथ जो वर्कशीट आएगी उसको ज़रूर करिएगा, राइट। तब तक के लिए प्रैक्टिस करते रहें, पढ़ते रहें और अपना ध्यान रखें। बाय।